विधानसभा का मानसून सत्र चल रहा है और सदन के अंदर आज बहस हो रही थी कोरोना के दूसरे लहर को लेकर के। कितने लोगों की ऑक्सीजन से मौत हुई, इसको लेकर के सरकार का जवाब चल रहा था। मंगल पांडे जो हैं स्वास्थ्य मंत्री, वो सदन में कह रहे थे, लेकिन इतने में विपक्ष ने वॉकआउट किया ये कह के कि सरकार की तरफ से जो जवाब मिल रहा है वो बिल्कुल फालतू जवाब है, क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर में जितने लोगों ने जान गंवाई है और ऑक्सीजन की सबसे ज़्यादा कमी हुई थी, जिसके कारण कई लोगों की जानें गई, लेकिन सरकार की तरफ से जो जवाब था उससे विपक्ष असंतुष्ट दिखा और फिर वॉकआउट किया गया। बाहर निकलकर tejaswi yadav ने कहा कि जो बातें चल रही थी और आपने भी देखा है कि कोरोना की दूसरी लहर में कई लोगों ने ऑक्सीजन के कारण दम तोड़ा है। और tejaswi yadav ने आखिर ये क्यों कहा कि क्वारंटाइन सेंटर में दामाद की तरह देखभाल हो रहा था, वो क्यों कह रहे हैं tejaswi yadav? आपको पहले इस पूरे बयान को सुनाते हैं और उसके बाद आपको बताएंगे कि tejaswi yadav ने क्वारंटीन सेंटर में दामाद की तरह स्वागत की बात क्यों कही है। सुनिए tejaswi के इस बयान को।
सीएजी की रिपोर्ट आई है सिर्फ तीन
सीएजी की रिपोर्ट आज सदन में आई थी।
इसके लिए अलग से तीन अलग अलग किताबें हैं भाई, और आप लोग भी नहीं जानते होंगे कि कितने पेज का एक किताब है।
सिर्फ।
तो इसके लिए अलग से एक विषय रखा जाएगा। हम लोग पहले स्टडी कर लें, क्योंकि हम लोग हवा हवा वाली बात ही नहीं ना करते, हवा हवाई वाली जो आज चल रहा था सदन में दामाद की तरह, समझे। तो ऐसा दामाद कौन रहना चाहेगा? हम तो पूछते हैं, आप लोग रहना चाहिएगा क्या? दामाद जैसा खातिरदारी होगा क्वारंटाइन सेंटर में? क्या हुआ वो तो सबने देखा। तो ये हवा हवाई बात करने वाले हम लोग नहीं, हम लोग कुछ भी आते हैं ऑथेंटिक बात करने, जो सच्चाई है जमीन की बात करें।
तो आपने सुना Bihar के नेता प्रतिपक्ष tejaswi yadav के इस बयान को। tejaswi yadav दरअसल कह रहे हैं कि कौन नहीं जानता है कि कोरोना की दूसरी लहर में क्वारंटीन सेंटर में दामादों की तरह खातिरदारी हो रही थी लोगों की। क्योंकि बता दें कि कोरोना की दूसरी लहर में जिस तरह से क्वारंटीन सेंटर्स का हाल रहा है वो सब जानते हैं, ऐसा नेता प्रतिपक्ष ने कहा। उन्होंने कहा कि हम बस फिजूल की बातें नहीं करते हैं, हम जो ऑथेंटिक बात होती है उसको सरकार के सामने रखते हैं। आप बने रहें First Bihar के साथ। नमस्कार।